नमस्कार किसान भाइयों, जैसा कि आप लोग देख देख पा रहे हैं, इस खेत में हमने अरहर, राहर, तुअर की खेती कर रखी है। अलग अलग क्षेत्रों में से अलग अलग नाम से जाना जाता है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, अरहर की खेती की मैं इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी A to Z जानकारी आपको दूँगा कि इसकी बोनी का सही समय क्या है और इसकी कटाई कब हो हो सकती है, इसमें दवाएँ कौन कौन सी छिड़कना चाहिए हमको और हम इससे अच्छी पैदावार इस फसल से कैसे ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसके फर्स्ट पॉइंट से शुरू करते हैं कि हमें अरहर की बोनी का सही समय क्या है। अरहर की बोनी का सही समय है 10 जून से लगा के 25 जून तक के बीच में हम इसमें अरहर की बोनी कर सकते हैं। इसमें हम चार फीट पे घार बनाकर इसकी बोनी कर सकते हैं। इसमें लाइन से लाइन की दूरी चार फीट होना चाहिए और लगभग इसमें सीड जो है ये हमारे खेत में लगी है, ये दुर्गा रा दुर्गा अरहर राहर तुअर जिसको हम बोलते हैं, चार फीट की दूरी पे हम लाइन से लाइन की दूरी चार फीट रखी है। और इसमें बा हाथों की लेबर को लगा के हाथों की सहायता से एक एक बीज को लगाया गया है खेत में चार फीट के अंतराल पर। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, चार फीट की दूरी पर लगाई गई है हमारी ये फसल। लगभग छः किलो एक एकड़ में सीड की ज़रूरत पड़ती है हमें। हाइब्रिड सीड ही आप लोग चयन करें। इस खेत में हमने दुर्गा राहर को लगाया जिसकी पैदावार बहुत अच्छी है। आठ से दस कुंटल पर एकड़ तक इसका पैदावार है। इसको लगाने के लगभग तीस दिन बाद हमने जर्मिनेशन के बाद हमने इसमें परसूट डाला था, खरपतवार नाशक, और जो भी खरपतवार बच गया था उसके पंद्रह दिन बाद हमने उसे हाथ से निकलवा दिया था। लगभग चालीस दिन बाद हमने सिंजेंटा कंपनी का अलिका का छिड़काव किया था कीट पतंगों को हटाने के लिए। और इसके बाद हमने पचास से साठ दिन की जब हमारी फसल हो गई, हो, होने जा रही थी, तब हमने एक प्लांट रेगुलेटर का यूज किया था सिंजेंटा कंपनी का, ईसा का। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, हमारा खेत में बिल्कुल स्वस्थ पौधा है और बिल्कुल तैयार हो चुका है। और इसके बाद हमने और जो भी कचरा थोड़ा बहुत बचा था उसको निंदाई करवा के लेबरों की सहायता से हटवा दिया था। और दिसंबर की स्टार्टिंग में हमने सिंजेंटा का एम्प्लीगो का छिड़काव किया था। जिस स्टेज में ये अभी हमारा पौधा है उसी स्टेज में हमने सिंजेंटा का एम्प्लीगो का छिड़काव किया था, जिससे इल्ली पूरी तरीके से मर जावे, मर जाए, मर जाती है। जो कि आपने बीच में हमने एक फली दिखाई थी जिसमें इल्ली छेद कर रही थी। अभी दो चार दिन पहले ही इसमें सिंजेंटा कंपनी का एम्प्लीगो का छिड़काव
सिंजेंटा कंपनी के एम्प्लिगो का छिड़काव किया, जिससे इल्ली हमारे खेत की पूरी तरीके से ख़त्म हो गई है। और इसको हम लगभग दिसंबर के लास्ट और जनवरी के फर्स्ट में हम इसकी कटाई करेंगे और कटाई के तुरंत बाद हम खेत सुधारेंगे और उसमें गेहूँ लगाएँगे।